रेल्वे की एक अक्टूबर को गोशित नई समय सारणी में जैपूर जोदपूर जैपूर इंटर सीटी का जालोर के सम्दड़ी बिल्ली रेलखंड पर इस ट्रेन को सलाने के बजाए इस ट्रेन का विस्तार पाली तक करने पर विरोध स्वर उट रहे हैं दरसल पाली का कोई परस्ताव नहीं था इस ट्रेन को जालोर तक बढ़ाने की मांग चल रही थी राजसमन के लोगसभा सांसद दिया कुमारी ने रेल्वे को पत्र लिखकर पाली तक ट्रेन को बढ़ाने का विरोध किया है दिया कुमारी ने इसे जालोर तक बढ़ाने की मां की है फिलाल रेलवे अब असमजस में पड़ा है और अब इसे जालोर अत्वा पाली में विस्तारित करने को लेकर समिक्षा की जा रही है वर्तमान में जालोर से जैपूर और दिल्ली के लिए सीधी कनेक्टिविटी नहीं है इसका खामियाजा यहां के ग्रेनाइट और उद्मियों को भुगतना पड़ रहा है जालोर तक इंट्रस्टिटी आती है तो यह जालोर जो जैपूर के वीच में पहली ट्रेन की कनेक्टिविटी होगी रेलोर के अनुसार जैपूर से जालोर के मद्य पहले भी ट्रेन संचालित की गई थी जो कुछ समय तक शली थी उस पर प्रयाप्त यात्री बार नहीं होने के कारण और अन्य कारणों से रेलोर ने इसे बंद कर दिया इसके बाद वापस किसी ने रेलोर को इस ट्रेन को की थी सांसद ने लिखा कि जालोर तक ट्रेन सलने से ग्रिनाइट इंडस्ट्री से जुड़े उद्धिमियों को वह आम लोगों को इस ट्रेन से रहात मिलेगी गाड़ी संच्या 22,977,88 जैपूर जोजपूर इंटर सीटी को पाली तक विस्तार करने की गोशना की है लेकिन पाली रेलवे इस्टेशन पर अभी तक समुचीत वैवस्ताय नहीं की गई इस कारण अगले कुछ दिनों तक फिलाल या ट्रेन पाली तक नहीं जाएगी अभी रेलवे ने इसे होल्ड पर रख दिया है उदर जोजपूर साबरमती ट्रेन 6-8 मही तक कैंसिल की गई है साब अभी रोड मावल इस्टेशनों के बीस में रोड और ब्रीज गारे चल रहा है इस कारण यह रेल यातायात प्रभावित रहेगा रेल मंडल के प्रबंदक पंकज कुमार शेंग ने बताया कि गाड़ी संक्या 14-821 जोदपूर साबरमती ट्रेन दिनांग 6-8 मही तक रद र रहेगी इसी प्रकार की लेटेश्ट और ताजा अपडेट प्राने के लिए हमारे सेनल को सब्सक्राइब करें और आप भी अपनी मांग को निरंतर बढ़ाते रहें ताकि समद्री बीदरी रेल खंड पर इस चेत्रवासियों को नई रेल की स्वगात मिले